Hello, good evening guys. आज वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको thank you बोलना चाहता हूँ। जिसमें सबसे पहले है मेरे teacher professor Bhola Sahu sir और किरण शुक्ला सर। उसके बाद मेरे फैमिली जिस जिन्होंने मुझे हर हर समय सपोर्ट किया। फिर सबसे इम्पोर्टेंट है दो मेरे स्टूडेंट जो जिन्होंने मुझे इस वीडियो को बनाने के लिए काफ़ी सपोर्ट किया, जिस कमाल का आ, काम कर रहा है। उसने भी अभी एक नया यूट्यूब चैनल खोला है, शुभम की पाठशाला। इसे भी सिविल की एग्ज़ाम के प्रिपरेशन करना है, जाके उसका यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। और उसके बाद मैं सोनिका और उत्तम को thank you बोलना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया है। मेरे बेस्ट फ्रेंड जीवन, किट्टू, शशांक, अभय, इन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। और एंड मैं अपने स्टूडेंट्स को thank you बोलना चाहता हूँ जिन्होंने खूब सारा प्यार दिया। चलिए अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। उसके क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं कि कैसे सॉल्व होता है। एग्जाम्पल नंबर वन, ठीक है। अब एग्जाम्पल नंबर वन क्या है कि मान लेते हैं एक क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। इस क्वेश्चन में एक फोर्स ऐसे जा रहा है और एक फोर्स ऐसे जा रहा है। ये आपका है फिफ्टी किलो न्यूटन और ये क्या है आपका हंड्रेड किलो न्यूटन। इसका एंगल, इसके बीच का एंगल है फिफ्टीन और इसके बीच का एंगल है थर्टी, ठीक है, thirty degree, fifteen, sorry fifteen degree. अब लिखते हैं क्वेश्चन क्या है, पूछता है, देखते हैं। पूछता है find the magnitude and direction, magnitude and direction of resultant forces, ठीक है। अब क्वेश्चन ये पूछता है। अब इसको सॉल्व करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है free body diagram. Free body diagram क्या होता है? FreeBodyDiagram कुछ नहीं होता, जो भी क्वेश्चन देता है, ठीक है, उस क्वेश्चन को हम कैसे समझ सकते हैं उसके हिसाब से बनाते हैं, तो उसको हम उसको बोलते हैं FreeBodyDiagram, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर मैंने इसको क्या लिख दिया, फिफ्टी किलो न्यूटन लिखा, ठीक है, और इसको यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया, हंड्रेड किलो न्यूटन। अब क्या इंपॉर्टेंट है कि एंगल बेस के साथ बनना चाहिए, मगर यहाँ एंगल तो इसके बीच में है, तो या तो मैं इसको ले लेता हूँ फिफ्टीन, ठीक है, या तो मैं इसको पूरा यहाँ से लिख करके फोर्टी फाइव लिख सकता हूँ, मगर ऐसे लिख, ऐसे भी लिख सकते हैं, या तो फिर आप इसको डायरेक्ट यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये थर्टीन फिफ्टी और थर्टी और ये फिफ्टीन कितना होता है फोर्टी फाइव, तो ये कितना होगा, ऑब्वियसली फोर्टी फाइव होगा, तो ये भी क्या लिख सकते हैं अपन फोर्टी फाइव डिग्री। अब इसमें RESULTANT निकालना है। RESULTANT फोर्स क्या होता है, ओ पॉइंट पे अगर कोई फिफ्टी किलो न्यूटन लोड लगा के इसको पुश कर रहा है और इस यहाँ का हंड्रेड किलो न्यूटन का पुल कर रहा है, तो ये अगर इसका दोनों का कंपैरेटिव अगर देखा जाए तो ये ऑब्जेक्ट कहाँ जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल और कोई ऑब्जेक्ट है, इसको कहीं खींचा जाएगा तो ये कहाँ मूव करेगा, यहाँ ना यहाँ मूव करने वाला ना यहाँ मूव करेगा, तो ये कहाँ मूव करेगा, ये सेंटर में कहीं पर मूव करेगा। तो वही होता है आपका RESULTANT, और उसी को हमको निकालना होता है, ठीक है। अब इसको कैसे निकालेंगे, अब इसको निकालने के लिए, अब इसको निकालने के लिए क्या करना है अपन को, यहाँ पर इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। RESULTANT का फॉर्मूला पहले देख लेते हैं, RESULTANT, ठीक है। RESULTANT का फॉर्मूला यहाँ पर क्या है, एफ एक्स का सिग्मा एफ एक्स का square plus sigma F Y का स्क्वायर, ठीक है। और इसी तरीके से अगर इसके बीच का एंगल निकालना है तो ये एंगल अगर मैं अल्फा ले लेता हूँ यहाँ से लेके बेस तक का, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टेन अल्फा, क्या टेन अल्फा, टेन अल्फा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर बाय बेस होता है, है ना, तो परपेंडिकुलर क्या है, sigma F Y upon sigma F X, ठीक है। तो अब इसको हमको सॉल्व करना है। अब इसको निकालने के लिए कैसे करेंगे, सीधा सिंपल सा है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए पहले अपन ले आएंगे सिग्मा एफ एक्स, ठीक है, सिग्मा एफ एक्स। अब क्या है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में, मैं एक्स क्वाड्रेंट भी लूँ या वाई क्वाड्रेंट भी लूँ, दोनों के दोनों क्या आएगा, पॉजिटिव ही आएगा। तो इसमें क्या सीधा लिख सकते हैं, फिफ्टी बेस के साथ बना रहा है तो क्या लिखेंगे, कॉस फिफ्टीन डिग्री प्लस हंड्रेड, क्या लिखेंगे यहाँ पर, ये ऑब्वियस इसके साथ बना रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, साइन फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। अब इसके यहाँ पर इसको अभी हमको सॉल्व करना है, यहाँ पर मैं जगह छोड़ दे रहा हूँ ताकि इसको सॉल्व करने में इजी जाएगा, एक बार में करेंगे। अब यहाँ पर क्या है, fifty sine fifteen plus hundred sine, sorry sine तो हो चुका है, यहाँ पर आएगा कॉस फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। अब इसको कैलसी से सॉल्व करते हैं, कॉस फोर्टी फाइव साइन फोर्टी फाइव तो कितना आता है, वन बाई रूट टू, तो इसको सॉल्व करने पे इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टी रूट टू, ठीक है। तो कैलकुलेटर से सॉल्व करने के बाद ये हमारा का वैल्यू मिलता है इसका forty eight point two nine six three, ठीक है। और इसकी वैल्यू इसकी इसको सॉल्व करने से हमको मिलता है twelve point nine four zero nine plus fifty root two, ठीक है। अब कैसे सॉल्व करने के इसको अब, अब इसकी वैल्यू कितनी आई है, इसकी वैल्यू आएगी one one nine point zero zero seven kilo newton, और इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, इसकी वैल्यू आती है eighty three point six five one six kilo newton, ठीक है। तो अब क्या निकालना हमको, लास्ट बचा क्या है, RESULTANT।
ResulTant क्या है, आर, ठीक है। ResulTant आर निकालने के लिए फॉर्मूला तो अभी बताया मैंने, क्या है फॉर्मूला, सिग्मा एफ एक्स का square plus sigma F Y का स्क्वायर। इसकी वैल्यू कितनी होगी, ये आएगी वन वन, सॉरी, इसकी वैल्यू क्या है, क्या आएगी one one nine point zero zero seven का स्क्वायर प्लस eighty three point six five one six. इसको सॉल्व करने के बाद हमको मिलता है आर की वैल्यू one forty five point four five nine kilo newton. उसी तरीके से टेन थीटा की अगर मैं बात करूं, sorry tan alpha, tan alpha की बात करें तो टेन अल्फा का क्या होगा, sigma F Y sigma F X. F Y कौन सा था इसमें वैल्यू, ये वाली वैल्यू थी, तो क्या लिखेंगे eighty three point six five one six upon one one nine point zero zero seven. इसको सॉल्व करने पे, इसको सॉल्व करने पे हमको क्या मिलता है, इसका सॉल्व वैल्यू आता है thirty five point one zero three eight nine. ये इसकी किसकी वैल्यू है, अल्फा की वैल्यू है, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, अल्फा इज इक्वल कैसे लिखेंगे, टेन इनवर्स लिखेंगे। टेन इनवर्स करके eighty three point six five one six upon one one nine point zero zero seven, इससे ये वैल्यू आ रही है thirty five point one zero three eight nine, ठीक है। अब फाइनल रिजल्ट क्या लिखेंगे, ResulTant R is equals to one four five point four nine, sorry four five nine kilo newton and alpha direction, ये क्या आपका मैग्नीट्यूड हुआ, मैग्नीट्यूड मीन्स वैल्यू, ये डायरेक्शन, डायरेक्शन मीन्स किस डायरेक्शन पे मूव कर रहे हैं, तो ये यहाँ से अपवर्ड जा रहा है, तो अल्फा की वैल्यू क्या है, अल्फा की वैल्यू आई है thirty five point one zero three eight nine. अब वैल्यू कितनी आई थी, thirty five point one zero three eight nine, ठीक है। अब इसको क्या करना है अपने को, चाहे तो डिग्री में लिखना चाहे तो इसको यूज कर सकते हैं। ये वैल्यू आपका है डिग्री में इतना, ठीक है, तो इसको यहाँ सीधा लिख सकते हैं thirty five degree six minute eleven fourteen second.